हेलो गाइज, हुमार क्लासस में आपका स्वागत है, जैसा कि हम लोग आगे देख रहे थे कि पिछले दो क्लास में हम लोगों ने भारती है राध्य व्योस्था एम सन्मिधान के जो 1500 प्लस जो इंपोर्टेंट क्विस्टन से अत्म हतोपुर्ण स्वाल जो हर एक परिक्षा में पुछा जाता है, आपको जो खात में अभी VPSC, SSC, MTS, CGL, CHSL, MPP, MTSI, ये सभी के लिए बहुत ज्यादा महतोपुर्ण VPSC फिचर के लिए तो अती ज्यादा महतोपुर्ण आपको स्वाल है, तो जिसको हम लोग आगे सीरीज में देखेंगे, दो क्लास हम लोगों ने कर लिया था, ये 1500 प्लस मतलब 1500 से 2000 के बीच आपको questions रहेंगे, जिसका उतर हमें जानना अती आवस्यक है, तो हम लोग देखते हैं, हम लोग ने 25 नंबर आपको जो हैना, pages तक देख लिए था, 25 pages तक, अब हम लोग देखते हैं, 26 pages से, ठीक है, तो देखते हैं, आपके सामन संध्मीर के कम है और एकात्मक क्या है, आपको ज्यादा है, ये आपको राजनीति भिज्ञान के बहुत बड़े जनकार थे, और इसका आप मतलब धी समझाया था, कि कैसे जो हैना आपको हमारा सन्विधान, हमारा जो भारत देख का सन्विधान है, वो संध्ये कम और एकात जादा कैसे है मैं इसके बारे में बता चुका था पिछले क्लास में तो इसका उत्तर क्या था को के सिफियर के सिफियर ने कहा था कि भारत का संधान जो एक संधिये कम है और एक आत्मक जाता है कि असे आई विकास पैंग का मुख्यालआग किस देश मिखतित है तो थह के विकास बैंक जो एसने सब्लाप मेंच बैंक अड़ी डोबी का भिन आपको एड़ कवार्टर कहा पर है फिलिपीन अकर्पिटल मनीला में है फिलिपीन गार का सबक्र assuming के है मनीला में अपको प्रस्न है अगला कि ब्याजदर किस निती से संबंदित है तो आपको ब्याजदर मौदरिक निती से जो है आपको संबंदित है ब्याजदर इस रिलेटिट विलेटिक ब्याजदर कि ब्याजदर यद्यक इस्वाइब करें किया गया था इइस ब्याजदर का किया गया तो आपको सियर बजार में अल्फा फेक्टर का आर्थ क्या होता है सियर बजार में अल्फा फेक्टर का मतलब क्या होता है तो अल्फा फेक्टर का मतलब होता है सियर बजार में आपको ऐसी ओधारना जो किसी सियर वो अंतर निर्दिष्ट और स्थिर्था का मापन करती है जो सियर के जो सबसे बड़ा ट्रेड उनियान आपको सदस्य संख्या के अधार पर भारत का सबसे बड़ा ट्रेड उनियन आपको इंटक्ट है ठीक है, किस अधिनियम के द्वारा भारत में वर्ग, जाती, धर्म, आधी के अधार पर प्रिठक निर्वाचन छेत्र बनाने का प्रावधान किया था, वो किस अधिनियम, प्रिठक निर्वाचन का प्रिठक निर्वाचन आपको प्रावधान किस अधिनियम के द्वारा किया था, मैं कल भी बताया था, उने 109 में आपको मरले मिन्टो सुधार आया था उसके द्वारा आपको प्रिथक निर्वाचन छेतर पनाने का काम किया गया था धर्म, वर्ग, जाती के आधी के अधार पे धर्म, वर्ग, जाती, आधी के अधार पे separate electorate का जुखे न आपको प्रावथान किस अधिनियम के द्वारा किया गया था तो भारत सरकार अधिनियम 1909 जिसे मारले मिंटो सुधार अधिनियम के द्वारा के नाम से भी जाना जाता है अंतराजिये परिशत के संबंद में उपबंध सन्मिधान के किस अनुछेद में वड़नित है तो अनुछेद 263 में जो है आपको अंतराजिये परिशत के संबंध में उपबंध किया गया है सरकारी उपकरम समिथी ठीक है में कुल 222 सर दसे सरकारी उपकरम समिथी में जो है नंको कितने सदसिे होते हैं 22 सदा से होते हैं, जिसमें लोग सभा से 15 और राज्य सभा से कितने होते हैं, साथ होते हैं, सरकारी उत्तुरम समीति, जिसे हम लोग वितिय समीति के नाम से भी जानते हैं, इसमें कुल 22 सदा से होते हैं, जिसमें लोग सभा से आपको 15 और राज्य सभा से 7 सदा से होते हैं, र 149 में राजस्थान हाई कोट किसका राजस्थान हाई कोट कहां पे है कल बलाया सामने जोधपूर में है कहां पे है राजस्थान का हाई कोट कि जो अधुकुर में है उसकी अस्थापना आपको 199 में होती है और आपको 1866 में इलहाबाद हाइकोट का झायाकोट 1866 इलहाबाद हाइकोट जो है आपको फुतर परदिस का हाइकोट है किस सन्विधान संसोधन के दौरा राष्टपती परधान मंत्री यों लोक सभा के निर्वाचन संबंधी विवाद न्याले के छित्राथिकार से बाहर किया गया किस सन्विधान संसोधन के दौरा राष्टपती परधान मंत्री यों लोक सभा के निर्वाचन संबंधी जो विवाद है वो न्याले के छित्राथिकार से बाहर किया गया 49 सन्विधान संसोधन के दौरा आपको राष्टपती का जो विवाद होता है प्रधान मंत्री का जो विवाद होता है, लोगसभा का जो निर्वाचन से सम्बंदी जो कुछ भी विवाद होता है, उसको आपको नियाले के छितरातिकार से बाहर कर दिया गया, आपको 49 वा, सन्विंदान संसोधन 1975 के द्वारा, मतलब राष्टपती प्रधान मंत्री ये अनुछेद में प्रेस की स्वतंदरता से जो है आपको वर्नित है, तो अनुछेद नंबर 19 का जो है न कमे मैंने कल ही बताय था, या 19 के ए में आपको प्रश्न ये है कि भारतिये सम्विधान के कौन से आर्टिकल में, कौन से अनुछेद में प्रेस की आजादी की बात कही तो 19 के काम, 19 के ए में, ठीक है, अब है राष्ट पती किस सूची के विसेओं पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है, राष्ट पती आपको राज्य सूची के विसेओं पर जो है ना अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है, राष्ट पती के द्वारा जो है ना आपको अध् प्राश्ट्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्राश्रा सबसे पहले के किस अनुछेद में मौली करतब यह को जोड़ा जाता है तो आपको मौली करतब यह को जोड़ा जाता है तो आपको मैं बताओं तो मौली करतब यह को हम लोगों ने कहां से लिया था युनाइटेड युनियन ऑफ सोबियत सोचलिस्ट रिपब्लिक सोबियत संग से लिया था मौली करतब यह को कहां से लिया था सोबियत संग कह सकते हैं या उसके साथ साथ आप कह सकते हैं इसको रसिया से लिया गया था, रूस से लिया गया था, क्योंकि सोवियसंग का उतराथिकारी कौन राजी बना था, आपको जब सोवियसंग का बिघटन हुआ था, सोवियसंग का बिघटन कब गवा था, यह भी मैं आप लोग को जानकारी देदू, तो सोवियसंग का लिया था जो कि हमारे समिठान के अनुछिएद नंबर आपको 51 के ए में है किसमें अनुछिएद नंबर क्यावन के ए मी है यह 42 समिठान से सोधन जोड़ा था कब जोड़ा था मौलिक कर्तब के सिफारिष पर हम लोगों ने जोड़ा था तो सर्दार स्वर नसीह समीती के सिफारिष पर हम लोगों ने जोड़ा था आगे संविधान का संडख्षक कि सरवच न कि अंग अधिकार किस सनुधान ही तो संविधान संडख्षक जो है ना हमारा जो सर वच न आ लए है को संविधान संडख्षक कौन है आक को प्रटेक्टर यहां प्रूंस कहा जाता है अंग्रेजी में प्रोटेक्टर ओफ आवर कॉंस्टिचूशन हमारे सन्विधान का सन्रक्षक कौन है हमारे संविधान का सन्रक्षक कौन है तो सुप्रिम कोट है यह भी कुछ सकता है कि हमारे सन्विधान का सन्रक्षक किसे कहा जाता है तो सन्विधान का सन्रक्षक क्या होगा आपको सन् सनिधान का सनर्ख्षक किसे कही डिया था, इसको अमेरिका के सनिधान से लिया था, आपको सनिधान के सम Prabhup ke aka से लिया था. भारत की संप्रभूता किस में नहीं था है ठीक है भारत की संप्रभूता भारत की जंता में नहीं था है अरे भारत की जंता में इसलिए नहीं था कि जब हम लोग भारत का संधान खोलेंगे तो भारत के संधान में आपको सबसे जो पहला प्रियंबल जैसे ही खोलेंगे तो से स्टाट कोता है हम भारत के लो तो इस तरह से हम लोग कह सकते हैं कि भारत की संप्रभूता जो है ना भारत की सोर नीटी जो है वह आपको भारत की जनता में नहीं है विस्व के एक मात्र हिंदू राष्ट्र का नाम बताईए विस्व का एक मात्र हिंदू राष्ट्र कौन ह आपको नेपाल है, ठीक है, वो भी नेपाल जो है गर्ण तांत्रिक राष्ट है, मतलब लेकिन अगर पूछा जाएगा कि आपको फिस्व का एक मात्र हिंदू राष्ट, तो आप लिख सके हैं, इसका उतार सही होगा नेपाल, नेक्स्ट क्वेस्टन है, भारत का प्रथम विधी अधिकारी कौन होता है, तो भारत का प्रथम विधी अधिकारी कौन होता है, आपको भारत का महान्यायवादी, जो आपको भारत का महान्यायवादी होता है, वही भारत का प्रथम विधी अधिकारी होता है, नेक्स्ट क्व को संपूर्ण प्रभुत्व संपन लोगतांत्रा गंडराजी कब वसित किया गया अरे इसका जो है न जबाप मैंने कल भी बताया था 26 जनवारी 1950 को भारत का समिधान पूरी तरीके से लागू हो गया था उसी दिन हमारा राज्य एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन एक लोग यह सदे सैं आ अहए बस्तशेब नहीं है मुझल अधिकार को सरोपर रख में सन्वाधानिक मानेता प्रतां के醒ा और हम लोगों ने मौन लिया भी कहां से है भाई तो अम्रीका से लिया है अमेरिका से लिया है मुल अधिकार को आपको आर्टिकल नंबर अनुष्य कौन कर सकता है तो अखिल भारतिया सेवा जो होते है उसका स्रीजन जो है ना राज्य सभा कर सकती है और उसका जो है राज्य सभा के दो बटा तीन बहुमत से कितना पहुमत से है अखिल भारतिये सेवाओं का सरेजन कौन कर सकती है राज्जी सभा वो भी दो बटा तिन पहुमत से लोग सभा में विपक्षी दल के नेता के रूप में मानेता प्राप करने के लिए एक दल द्वारा नियुनतम कितने परतिसत सीटे करना आवसेक है लोग के पास सीट प्राप करना जरूरी होता है तभी आप जो हैन विपक्षी दल का मानेता मिलेगा मान लिजिए कि जो हैना टोटल 500 सीट है लोग सभा में कितना सीट है आपको 500 सीट है मान देते है ठीक है तो इसका 10% कितना होगा 50 500 का 10% कितना होगा 50 होगा तो यह जो है आपको कम से कम सीट प्राप करना पड़ेगा ज़ इसलिए बीपक्छी दल की आपको माने त्टा प्राप करने के लिए आपको जो कुल सीट्ए हसे होती है उसका 10 प्रथिस sih प्राप Candice आनिमारिय है आवस्याथ है कि संधान सभा के पहली बैठक किस दिन सुरू हुई थि मैं कल भी बताया था सन्धान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर को हुई थी 9 दिसंबर 1946 को हुई थी ठीक है उसमें जो है डॉक्टर सचिदानन सिन्हा एस इन सिन्हा को अध्यक्षे चुना जाता है और आपको जो सन्विषान सभा की दूसरी बैठक दो ही दिन बाद 11 दिसंबर 2014 को हुई थी 11 दिसंबर 2014 को जिसमें आपको डॉक्टर राजेंदर परसाद को आपको इनका अध्यक्षे चुना जाता है और राजेंदर परसाद आपको इसके अस्थाई अध्यक्षे चुने जाते हैं ठीक है यह अस्थाई रूप से जो है ना चुने गए थे आपको अध आगे चलके न हमारे सनिधान से प्रस्ताओ आगे चलके प्रस्ताओना बनता है या आपको उसे उदे सिका भी क्या सकते हैं अगला स्लाइड में क्वेस्टन देखते हैं कि प्रस्नी ये है मुल संग्धान में राजियों के चार अलग-अलग प्राव वरगों को समाप करने के लिए किसकी अध्यक्सिता में राजिपुनर गठन आयोग का गठन किया गया तो इसका अंसर है फजल अली के अध्यक्सिता में मुल संग्धान में राजियों के चार अलग-अलग प्राव वरगों को समाप करने के लिए किसकी अध्यक्सिता में राजिपुनर गठन आयोग का गठन किया गया तो फजल अली आयोग की अध्यक्सिता में जो है ना तो वैधानी का दिकार है, संपति का अधिकार मैंने कली बताई था लीगल रहे हैं, क्या है, संपति का अधिकार पहले क्या आपको मौली का दिकार था, लेकिन 44 सनुजान संसोथन द्वारा कौन से, 44 से Constitutional Amendment के दुआरा आपको जो 44 सनुजान संसोथन जब कर होता है, 178 में होत तो उसके द्वारा संपतिक अधिकार को हम लोग मौली का अधिकार से हटा के वैधानिक अधिकार में डाल देते हैं, तो यह जो है ना हमारा संपतिक अधिकार, अब मौली का अधिकार नहों करके क्या है, वैधानिक अधिकार है, ठीक है, किस वर्ष संसद ने छुवा छुट जो अस्परिस्यता होता है उस छुगा छूत जो अपराध अधिनियम को संसोधित करके सिवील अधिकार संरक्षन अधिनियम के नाम से पारित किया तो आपको सिवील अधिकार संरक्षान अधिनियम के नाम से कब पारित किया जाता है 1976 में 1976 में आपको संसर्थ के द्वारा छुट जो अस्परिसियता अपराथ अधिनियम को संसोधित किया जाता है और उने 1976 में उसको सिवील अधिकार संरक्षान अधिनियम के नाम से पारित किया जाता है किस संविधान संसोधन अधिनियम ने राज्य के निती निर्दे सकतातों को मौलिक अधिकार की अपेक्षा अधिक परभावसाली बनाया मतलब निती जो निर्दे सकता तो है DPSP क्या डिरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉनिसी को किस संविधान संसोधन के द्वारा मौलिक अधिकार से भी ज्यादा प्रभावसाली बनाया गया तो आपको इसका उत्तर क्या होगा मौलिक अधिकार से भी ज्यादा प्रभावसाली किसे बनाया जाता है मौलिक आपको DPSP को डिरेक्टिव प्रिंस्पल ऑफ स्टेट पॉलिसी को जिसे हिंदी में हम लोग नीपिन देसकतर तो कहते हैं भारत के कौन से राष्टपती सेकेंड प्रिफरेंस के मतों की गंड़ना के फल्सवरों को अपना निश्चित कोटा प्राप कर निर्वाचित हुए थे वीवी गिरी जो थे वो सेकेंड प्रिफरेंस के मतों की गंड़ना के अतार पर जो है ना आपको निश्चित कोटा प् पढ़ाएंगे राश्कपती का चुनाओ पधती जब पढ़ाओंगा एकल संक्रमणी है पधती के द्वारा उनका चुनाओ किया जाता है ठीक है उसमें आपको जो है न कैसे वोटिंग का जो है इंकाउंट किया जाता है उसको हम लोग आगे देखेंगे कभी तो मैं सेकेंड प्रिफेंस के मतलब मत्तु जो द्वितिये पसंद का जो आपको मत का गन्ना होता है उसके फल्षवरुप जो है ना विविगरी को आपको राश्कपती चुना जाता है अगला कुस्टन आपके सामने है सनुधान के किस अनुछेद की अंतरगत वितिया पातकाल की प्रबास्ता है उसके अनुछेद नम्बर 3200 साठ में और को वितिया पातका मैंने कल बिगाए था आपका था आपको जक्राश्क्य चुना किसी भी राजिय में आपको तो राश्पती सासन लगा सकता है प्रसेदेंशीयल रूल लगा सकता है कब जब उस राज्जी में सनविध्हानिक कंद्र क्या हो जाता है वीफट वह वितियापात की बात कही गई है वितियापात भारत में आज तक एक बार भी नहीं लगी है तेकिन राष्टियापात भारत में तीन बार लग चुका है आगे बात करते हैं प्रथम पंचाईजी राज व्यवस्ता का उद्वाटन पंडी जवाहला नेरों ने दो अक्टूबर उनसट को किस अस्थान पर किया था तो इसका उत्तर होगा नागौर जिस्टिक में राजस्थान में आपको राजस्थान में एक नागौर जीला है वहाँ पे जो है आपको क्या किया जाता है प्रधान मंतरी जवाल जवाहरला नहरु के द्वारा 1959 में आपको पंचायती राज ब्यवस्था का खाटन किया जाता है सबसे पहला बार दो अक्टूबर गांधी जी के जल्म दिन पर दो अक्टूबर 1909 को ना गॉर्जिली में राजस्थान में इस्तित थे ना गॉर्जिला लोगसभा का कोरम कुल सदस्य संखा क्या खितना है लोगसभा की जो है आपको सेटो का जो है ना 1-10 मतलब आपको 55 जो है 55 सीट जो आपको सदस्य है उनका उपस्थित होना जरूरी है तभी उनका पूर्ती होगा तभी उनका कोरम पूरा होगा और तभी बैठा का संपन हो पाएगी तो लोगसभा का पूरा फोरम कितने सदसे कुल सदसेंख्या का कितना भाग होता है तो एक बटता सब्सक्राइब होता है मतलब 550 अकर सदस है तो 55 सदस्यों को अपस सिफोना अनिवार रहे है पंचवर्षी योजना का अनुमोदन तथा कुंड्रिक्षन किसके द्वारा किया जाता है राष्ट वित काव दोवल्ग कार राजेपाल के द्वार और आपको जो पॉत रफिवतार मंत्रियों के लिवन खकुरी थन्हें ट करता है राज्य पाल तब सब्सक्राइब 7각 सरस्थ जो है मंत्रियों के दवारा और आपको जो राश्ट्र रास्तर पे होता है वो उसका उस पे मंत्रियों की निक्तिकेस के द्वारा की जाती है आपको प्रधान मंत्री के सला पे राश्ट पती के द्वारा की जाती है और राज्यस्तर पे राज्यपाल के द्वारा मुख्य मंत्री के सला से नए राज्यों की गठन अगर घटाना है, बढ़ाना है, तो उसका अथकार किसके पास है? संसत के पास है. नए राजे का गठन करना है, सीमा में परिवर्तन करना है, उसका अथकार संसत के पास है. वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा, उसको लाइक किजिएगा, वीडियो को सें पति के द्वारा फंग किया जा सकता है और राजी सफा को भंग किया ही नहीं जा सकता है राजी सफा कांट भी डिजोल राजी सफा को भंग नहीं किया जा सकता है लेकिन लोग सफा को भंग किया जा सकता है किसके द्वारा तो राफ पति के द्वारा किसकी सला पे प्रधान मं मत्र के सला पर सकता है वैसे थो कर सकता है तो इस तरह से होता है थो बीचीफ techniques you can make is a team क Sith कौुट इसधान में चुत कौन होता है दो हमने बहुताया है पर सकती किस्मति कॉर सक्षेशृड कर थो प्रस्ण है राज्य सभा का सबसे पहले गठन कभ गठा था तीन अप्रेल उनिस्ट पावन को राज्य सभा गठित की जाती है संसत का कोई सदसे अपने अध्यक्ष की पुर्व अनुमती के बिना कितने दिनों तक संतान में अनुपस्थित रहे तो उसका अस्थान रिक्ष्षित कर दिया जाता है अगर संसत का कोई भी सदस्य ठीक है अपने अध्यक्ष की अनुमती के बिना अगर वो साथ दिन तक अनुपस्थित रहता है कितने दिन तक मतलब दो महिने तक अध्यक्ष की अनुमती के बिना आपको अनुपस्थित रहता है सदन में तो उसका अस्थान क्या कर दिया जाता ह रिक्त भॉसित कर दिया जाता है, तो इसका सही उतर क्या हो जाएगा, साब दिन, प्यूसन है, लोगसभा अध्यक्स को कौन चुनता है, तो लोगसभा के सदस्य, लोगसभा के सदस्य चुनते हैं, लोगसभा के सदस्य के द्वारा, लोगसभा के जो स्पीकर है, लोगसभा स जो मेंबर होते हैं उनके द्वारा चुना जाता है लोगसभा का मंद्धिक- लोगसभा का अध्याग्छ का संग सासित-चेतर भी राजय-सभा में अपना पना परतिनिधी भेज़ते हैं स्वलाह पर्तिने चूलन के जाते हैं कितने पर्तिनिति वैसे ही उत्तर परदेश से कितने हैं घ्र एक राजियों से जाते हैं तो उत्तर परदेश से 31 जाते हैं ठीक है लोगसभा में व्या राज्य सभा में परतिनीधी भेजे जाते हैं, तो बिल्कुल हाँ, सही उतार है, राज्य के साथ साथ संसासी छित्रों से भी राज्य सभा में आपको परतिनीधी भेजे जाते हैं, कियंद सरकार का सनवेधानिक प्रधान कौन होता है, राश्टपती, कियंद सरकार का constitutional head कौन है constitutional head आपको सनवेधानिक प्रधान कौन है आपको राष्टपती है लेकिन प्रधान कौन है तो प्रधान मंत्री राष्टपती पद के चुनाव संबंदी विवाद को किसके द्वारा निर्देशित किया जाता है खोड़ी देर पहले मैंने पताया कि जो आपको राष्टि से संबंदित जो निर्देशित कियाा जाता है किसके द्वारा निर्देशित किया जहता है सुप्रीम पॉट के दवारे कि देशी नरेसों के प्रीवी पर्ष और विसेस अधिकारों को किस संविधान संसोधन द्वारा जो है न समाप कर दिया गया था तो मैं बताया था, कल ही आपको जो देशी रियास्तों के जो राजा थे, जो आपको छोटी-छोटी रियास्ते थी, बड़ी-बड़ी रियास्ते थी, उसके जो राजा थे, उसको एक विसेस परकार का अधिकार मिलता था, जिसे हम लोग प्रिवी पर्स कहते थे, उस प्रिव सभान सतंसो दन मुणी तरका नौता है उसके दोछा प्रुवी परस को क्या कर दिया जाता है जिसे सभिषीकार राजाओं प्रुट याफ टॉक्ष जाता है समाप कर दिया जाता है तो प्रिवी पर्स से सम्मंधित कौन सा जो है ना आपको constitutional amendment है सब भी समाशन फांवर्टोगा 1971 सनुधान सभाद का गठन किसकी सिफारिस पर किया गया था cabinet mission योजना की सिफारिस पर किया गया था सनुधान सभा की गठन सनुधान सभा का गठन आपको cabinet mission योजना जो है ना 1946 में होती है 1946 में आती है क्लापो केबिनेट मिसन योजना उसी के सिफारिस पे सनधान सभा का गठन किया गया था और सनधान सभा का पहला बेठक 9 दिसंबर 1946 को होता है सनधान का कौन सा अनुछेद समाजिक समानता का अधिकार परदान करता है हमारे सनधान का कौन सा अनुछेद करता है समाजिक समानता का अधिकार तो आपको समाजिक समानता का अधिकार अनुछेद 15 के द्वारा परदान किया जाता है सनधानिक संसोधन के लिए विधेव को संसद के किस सदन में पेस किया जाता है अगर Constitution में Amendment लाना है आपको सनिधान में को संसोधन करना है तो आप इससे सम्मधित जो आपको बिल होगा इससे सम्मधित जो आपको प्रस्ताव होगा इससे सम्मधित जो विध्यक होगा उसको राजिसभा में भी आप पेस कर सकते हैं और लोगसभा में इसको पेस किया जा सक होगी उसको किसी भी आपको संसोधन की प्रकृया है वो कहां लेकिन हमारे सन्मिधान के किस अनुछेद में जो है ना सन्मिधान संसोधन की प्रिक्रिया है, तो हमारे सन्मिधान के आपको अनुछेद नमबर 360, constitutional amendment, मतलब सन्मिधान संसोधन की प्रिक्रिया, नमबर 368 में है आर्टिकल नमबर 368 में है राष्ट्पती पद पर आपको सबसे कम ओधी के लिए आपको पद आसिन करने वाले कौन प्रेक्टि हैं सबसे कम समय के लिए आपको डॉक्टर जाकिर हुसैन आा आपको राष्ट्पती पद को सबसे कम समय तक पढ़ने वाले डॉक्टर जाकिर हुसैन ठें ही इनकी क्या हो जाती है? मिर्टी हो जाती है तो आपको सबसे कम समय पे जो है ना सबसे कम समय तक कौन थे आपको राष्टपती पद्पोस स्ववित करने वाले डाक्टर जाके रुसान राजियों का भासाई आधार पर गठन किस वर्ष किया गया था भासा के आधार पर राजियों का गठन 1956 में आपको भासा के आधार पर राजियों का गठन किया गया था भारतिय सनुधान में किस अनुछियत को सनुधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है तो हमारे भारतिय सन्विधान में जो आर्टिकल नंबर जो है आपको 32 है जिसमें सन्विधानिक उपचारों का अधिकार है क्या है सन्विधानिक उपचारों का अधिकार इसे ही जो है सन्विधानिक उपचार के अधिकार को डॉक्टर भीमरा अबेदकर के द्वारा आपको सन्मिधान के आत्मा के नाम से इसको सम्भोधित किया गया था मतलब भातिय सन्मिधान में जो अनुछेद 32 है उसको सन्मिधान के आत्मा के नाम से जाना दाता है तो heart and soul of our constitution is article number 32 ठीक है बिहार विधान सभा में सदस्यों के अधिक्तम संख्या कितनी है तो बिहार विधान सभा में 243 विप्यसी से समद्धित जो है ना आपको मैं पहले ही बताया हूं कि विप्यसी के लिए अती मुहत्वपूर्ण सवाल है तो इसको बिल्कुल देखिएग और वैसे अभियर्ण सभा में सदस्यों के अधिक्तम संख्या कितनी है आपको 243 है लोगसभा के चुनाव छेत्रों का परिश्यमन किस वर्ष की जंगन्ना के बाद किया जाता है तो आपको किया जाएगा दोजारचबिस के बाद जो है ना जो लोगसभा के चुनाव छेत्र है उनका परिश्यमन किया जाएगा तो अधिक्तम सब्सक्राइगा किया जाता है महापौर नगर निगम जो सर्वाचा तीकारी होता है उसे लोग महापौर के नाम से जानते हैं प्रफम लोग सभा चुनाओं में कितने राजनितिक दलों को राष्ट्रिये दल के रूप में मानित आ दी गई थी जब पहला बारा लोग सभा चुनाओं को 1952 का दर्जा दिया गया था कितने पॉलिटिकल पार्टी को राष्ट्रिये दल का दर्चा दिया गया था तो चौदा जो आपको पॉलिटकल पार्टी थी वह चौदा आपको जो राष्ट्रिये दल का दर्चा दिया गया था पहला लोगसभा चुनाओं में जो कि 1922 में हुगा था प्रधानमंत्री का सच समधान सभाद्वारा पारीत सन्विथान में कितने अनुछ्यद और नसूचिया थी जब हमारा सन्विथान बनके तयार हुआ था जो हमारा मुल सन्विथान भाज हमारा ओरre Tal Ο चुए फा उस मूल्सनुधान की अगर मैं बात करूं तो मूल्सनुधान में 395 अनुच्यद थे, आर्टिकल कितने थे? अनुच्यद 395 थे और आपको 8 अनुसूचियां थी, अनुसूचियां कितनी थी? 8 थी, लेकिन अब कि अगर बात करूं, तो आप लोग खेर याद करलीजियेग कि अभी भी अनुश्यत कितने हैं 395 ही है लेकिन अनुशूचियां कितनी हो गई है आठ से बढ़के अब कितनी हो गई है अब अनुशूचियों की संख्या 12 है मतलब 4 अनुशूचियां उसको बाद में हमारे सनुधान में जोड़ा गया है बारतिये सनुधान कितने भागों में विवयाजित है। मैंने बताया ठोड़ी ज़र पहले कि आपको टोटल जो है ना, अनुछेद की संख्या कितनी है, 395 है, अनुसूचियों की संख्या कितनी है, 12 हो już संव्धान में कितने माद हैं सम्भवब तीन वर्ष लगभभव में तिन वर्ष कह सकते हैं दो वर्ष 11 महहीं आपको 18 दिन तो दो वर्ष 11 महीना अठारा दिन तो लगभव भारत जो आपको सनिधान में संसोधन करने का अधिकार किसे है? संसर्पो. ठीक है, कौन सा अधिकार? अब आपात काल में भी समाप्तियासीमीत नहीं किया जा सकता है. तो ब्यक्तिगत सोतंतरता का अधिकार है और जीवन की सुरक्षा का अधिकार है, उसको जो है, आपको अधिकार काल में इमर्जेंसी के दाउरान भी समाप्तियासीमीत नहीं किया जा सकता है. जो ब्यक्तिगत सोतंतरता का अधिकार है और जीवन की सुरक्षा का अधिकार है, मतलब 20 और जो 21 है, वो आपको अनुछेद नमबर 21 और अनुछेद नमबर 20 है. तो ये दोनों को जो बालक को करखाने या किसी अन्य जोखिम भरे काम में निप्त नहीं किया जा सकता है. तो आपको 14 वर्ष से कम आईवाले किसी भी बालक को करखाना या आपको किसी भी अन्य रिस्की काम जो होगा, जो जो जोखिम भरे काम होंगे, उसमें निप्त नहीं किया जा सकता है. तो से अनु शेद के अन्तरगात है आपको किसी भी बालत को जिसका उमर कितना सब है 14 और है 14 साल से कम ऊमर के बालत को आ इस फिम्भरे का में नहीं किया जा सकता है बस आज साथ के लिए इतना ही बाकी के समाथ है इसे लाइक किजिए गाँ वीडियो को से आर किजिएगे और उसके साथ साथ आप जो चैनल है सब्सक्राइब किजिएगा और ऐसे अभियर्थी जो आपको एक BPSC टीचर का तयारी कर रहे हैं, MPPolice, MPSI, बिहार पूलिस या अन्य जो competitive परत्योगी परिक्षा हैं, उसकी तयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये अति महत्वपूर्ण सवाल हैं, हर एक परत्योगी परिक्षा में पूछे जाने वाले सवा सदियो प्यार और हम आने लवार कि अपू यार्ण से अन्य जो प्रेख .